वालेकुम फ्रेंड, मैं Farzana Memon आज आप लोग के लिए लेके आई हूँ आटे और गुड़ का सीरा जो बहुत ही मज़ेदार बनता है और ये सर्दियों में बहुत ही शौक़ से खाया जाता है। लेकिन अमूमन हर कोई बनाता है तो कभी कोई ये शिकायत होती है कि Atta का Halwa हमारा अच्छा नहीं बनता या उसमें गिठाने आ जाती हैं या वो कच्चा रहने के बाद आटे की तरह लई बन जाती है। तो ये स्टेप मैं आप लोग को सब इस रेसिपी में बताऊंगी। रेसिपी को आपको एंड तक देखना है ताकि आप लोग को पता चले कि इस हलवे को हमें किस तरीके से बनाना है। बस इस आटे की भुनाई करना थोड़ा मुश्किल है, बाकी तो हलवा बहुत ही आसानी से बनता है और ये बहुत ही शौक और मज़े से खाया जाता है इसे सर्दी के अंदर। तो यहाँ पर मैंने ले लिया है एक पाव गुड़। इसके अंदर मैं डाल दूंगी डेढ़ गिलास पानी। एक गिलास मैंने पहले डाला, आधा गिलास अब डाल रही हूँ। इसके अंदर मैंने डेढ़ गिलास पानी डालकर बस गुड़ को जो हमें है पानी में पिघला लेना है। इसे मैंने चूल्हे पे रख दिया है। बहुत तेज़ आंच पे आपको नहीं रखना है, आग जो है इसकी मीडियम रखेंगे हम। बस मीडियम आंच पर रख कर इसका गुड़ जो है वो हमें पिघलाना है। आप देख सकते हैं कि गुड़ इस पानी के अंदर, पानी गर्म होगा तो गुड़ खुद ही खुद पिघलते हुए चला जाएगा। बस मैंने गुड़ के पानी को पकाने के लिए दूसरे चूल्हे पे रख दिया है। तो यहाँ पर मैंने एक पाव के करीब घी ले लिया था, उसमें से मैंने एक चमचे के जितना बचा दिया है। ये घी को मैं अच्छी तरीके से गर्म कर लूँगी क्योंकि घी हमें गर्म कर लेना है। यहाँ पर मैंने ले लिया एक पाव आटा। अगर आप फाइन आटा खाते हैं तो वो भी ले सकते हैं और अगर चक्की का गेहूं का आटा खाते हैं तो वो भी ले सकते हैं। ये हलवा दोनों आटों से सही बनता है। और इसे हम बस आटा डालेंगे और अच्छी तरीके से इसके अंदर हम चमचा चलाते हुए चले जाएंगे। देखिए आप, मैं अच्छी तरीके से चमचा चला रही हूँ। यहाँ पर आप लोगों ने कोई गोताही नहीं करनी है कि आपने बस आटा डाल दिया ये एक साथ और उसके अंदर गुठली पड़ गई तो फिर गुठली तोड़ना बहुत मुश्किल है। तो यहाँ पर आपने अच्छी तरीके से चमचा डालकर चलाते हुए इसको आटे को हमें बहुत अच्छी तरीके से इसकी बुनाई करना है। ये स्टेप आपने बहुत याद रखना है कि आग को हमें तेज़ नहीं रखना है, नहीं तो आटा हमारा जो है वो जल जाएगा और हलवा हमारा बिल्कुल बेरौनक बनेगा और खाते वक्त इसमें से जलने की हींक आएगी। तो आप लोगों ने ये स्टेप ज़रूर याद रखने हैं कि आपको बस चमचा चलाते रहना। आप देख रहे हैं कि मैं इसके अंदर चमचा चला ही रही हूँ और चारों तरफ से आटे को हमें घुमाते रहना है क्योंकि आगे पीछे अगर उस तरफ वाला आटा कच्चा रह गया, देखिए मैं चारों तरफ से लेती हूँ और फिर बीच में लाके फिर इसे घुमा रही हूँ। तो आप लोगों ने मज़ेदार हलवा खाने के लिए ये सारे स्टेप आपको याद रखने। तो आप देख रहे हैं कि आटा भूनते भूनते जो है ये कलर आहिस्ता आहिस्ता इसमें चेंज होता जा रहा है।
जब तक मैं आटे को भून लेती हूँ, तब तक आप लोग मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दें। सब्सक्राइब करने में कोई पैसे नहीं लगते, कोई बैलेंस नहीं लगता, हुकूमत ने कोई टैक्स नहीं रखा है तो आप लोग सब्सक्राइब करने में कंजूसी ना करें और चैनल को सब्सक्राइब कर दें। शुक्रिया। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि चमचा मैंने छोड़ा ही नहीं है, बस चला ही रही हूँ। और आप लोग को ये भी एहतियात करना है कि मैंने तो पानी दूसरे चूल्हे पे रख दिया है तो आप लोग ऐसा मत कीजिएगा, क्योंकि आप पहले पानी पका लीजिए ताकि जो है आपका जहन दो तरफ हो जाएगा तो आपका आटा हो सकता है कि जल जाए। और गुड़ का मकसद ये भी है कि गिलास वाला गुड़ आता है, अगर आप वो लेते हैं तो उसके लिए आपको पकाने की भी ज़रूरत नहीं पड़ेगी, बस वो हल्का सा ही आप उबाल देंगे और पानी में डालेंगे, वो गुड़ जो है घुल जाएगा। तो यहाँ पर मेरा जो गट्ठे वाला गुड़ था तो उसे मैंने तोड़ा था और तोड़ने के बाद इसका मैंने पानी पकाया। बस तो यहाँ पर देखें बुलबुले भी छोड़ने लग गया था आटा, और आटा जो है किस तरीके की कलर उसने शक्ल इख्तियार कर ली थी। बस इससे ज़्यादा हम नहीं भुनेंगे। तीन मिनट टोटल मैंने इस आटे को भुना है और इसका रिज़ल्ट बहुत ही अच्छा आ गया है। तो यहाँ पर अब इसके अंदर मैंने एक गिलास जो पानी था वो मैंने शामिल कर दिया है। सारा पानी इसके अंदर एक साथ नहीं शामिल करेंगे, क्योंकि अगर पानी ज़्यादा हो जाएगा तो हम निकाल नहीं सकते, कम होगा तो हम थोड़ा थोड़ा करके इसमें शामिल कर सकते हैं। अगर आप ज़्यादा डाल देंगे तो ये हलवा जो है बिल्कुल नरम बन जाएगा। आप लोगों ने अगर नरम हलवा खाना है तो आप ज़्यादा पानी डाल दें, तो इसीलिए खिला खिला हलवा अच्छा लगता है। आप देखें जो पानी बचा हुआ था वो भी मैं इसमें थोड़ा थोड़ा करके शामिल कर रही हूँ। तो ये थोड़ा थोड़ा करके भी मुझे लग रहा है ये पानी पूरा ही शामिल हो जाएगा, क्योंकि मैंने पूरा डेढ़ गिलास ही पानी डाला था और एक पाव आटे पे डेढ़ गिलास ही पानी लगेगा। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि आटे ने घी भी छोड़ दिया है और पानी मैंने डाला है, तो उसकी वजह से बहुत ही मज़ेदार। फिर इसको मैं चमचा चलाती रहूँगी ताकि आटा, पानी और ये सारी चीज़ें जो है एक जान हो जाए और कढ़ाई हमारी जो हलवे को छोड़ना शुरू हो जाए। तो यहाँ पर देखें आप, कढ़ाई ने हलवे को छोड़ना शुरू कर दिया है, तो इसका मकसद जो है ये हमारी भुनाई बहुत अच्छे से हो चुकी है। ये देखिए बहुत मज़ेदार सा सर्दी की सौगात, और ठंड में ऐसी चीज़ें खाने का बहुत ही दिल करता है, तो इंजॉय करें। अगर आपके पास खुश्क मेवे हैं तो वो भी इसमें आप शामिल कर सकते हैं, बादाम है, पिस्ता है, अखरोट है, जो जो चीज़ें आप इसमें डालना चाहते हैं वो डाल के इंजॉय करें। वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक कर दें, कमेंट कर दें और दोस्तों के साथ शेयर कर दें। आपका कमेंट और लाइक मुझे बहुत मोटिवेट करता है, तो कमेंट और लाइक करना ना भूलिएगा। शुक्रिया। मिलते हैं एक नई रेसिपी के साथ, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़। दुआओं में याद रखिएगा, अपना ढेर सारा ख्याल रखिएगा।